नियमों के अनुरूप विद्यालयों के संचालन नहीं होने पर बिहार में 446 स्कूलों की मान्यता हुई रद्द। नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। बिहार में कई माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों की मान्यता रद्द करने की खबर सामने आई है। दिन में रद्द हुए माध्यमिक स्कूलों की संख्या कुल चार सौ उनचालीस है, तो वहीं उच्च माध्यमिक स्कूलों की संख्या सात है। इन स्कूलों की मान्यता को रद्द करने की सबसे बड़ी वजह है कि इन्हें नियमों के अनुरूप नहीं चलाया जाना। दरअसल जांच के दौरान प्रशासन को पता चला कि इन स्कूलों में कई शिक्षकों की कमी थी, क्लास सही ढंग से और पर्याप्त नहीं थे। स्कूलों में जिन जरूरी संसाधन की जरूरत होती है वे भी पर्याप्त नहीं थे। इन चीजों के अलावा कई बुनियादी चीजों में कमी देखी गई थी। साथ ही साथ जांच के दौरान स्कूल मैनेजमेंट जांच में सही ढंग से मदद भी नहीं कर रहे थे, जिसके वजह से स्वयं शिक्षा अधिकारियों को जांच के लिए आना पड़ा। इस मामले को लेकर बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर द्वारा भी जानकारी दी गई है। उन्होंने कहा है कि मापदंड को पूरा नहीं करने पर स्कूलों के खिलाफ यह एक्शन हुआ है। आगे उन्होंने बताया कि जिन स्कूलों की मान्यता को निलंबित किया गया है वे स्कूल निर्धारित मापदंड को पूरा नहीं कर रहे थे। किसी स्कूल में कक्षाओं की कमी है तो कहीं पर शिक्षक ही नहीं है। वहीं कई स्कूलों ने जांच कार्य में भी सहयोग नहीं किया है। इन सभी स्कूलों की जांच शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने की थी। अधिकारियों की रिपोर्ट पर ही बिहार बोर्ड के संबद्धता प्राप्त प्रदेश के 446 स्कूलों की संबद्धता निलंबित कर दी गई है। अपनी बातों को आगे भी उन्होंने जारी रखा और कहा कि इन सभी स्कूलों को समय दिया गया है कि वे समय सीमा के अंदर मानक के अनुरूप विद्यालय को तैयार कर ले। अगर इसके बाद भी स्कूलों को मानक अनुरूप तैयार नहीं किया जाता है तो इन सभी विद्यालयों की संबद्धता को रद्द करने के लिए भी समिति विचार करेगी। साथ ही उन्होंने यह भी जानकारी दी कि यह कार्रवाई उन्हें स्कूलों के ऊपर की गई है जिन्होंने जांच के दौरान सहयोग नहीं किए थे। वहीं जो बच्चे इन स्कूलों में पढ़ रहे हैं उनके शिक्षा संबंधी कार्यों में किसी प्रकार की परेशानी न आए, उन्हें नजदीक के स्कूलों में समाहित करने की बात आनंद किशोर द्वारा कही गई है। वहीं बोर्ड के बच्चों को लेकर उन्होंने बताया कि जो विद्यार्थी इन विद्यालयों के बोर्ड की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले हैं उन्हें उसी विद्यालय के माध्यम से एडमिट कार्ड, रजिस्ट्रेशन कार्ड और तमाम जरूरी कागजात उपलब्ध करवाए जाएंगे। बोर्ड के बच्चों के वार्षिक परीक्षा की डेट की घोषणा भी की जा चुकी है। ऐसे में बच्चों की परेशानी न भरे इस बात का भी ध्यान रखा जा रहा। आगे दसवीं और बारहवीं के बच्चों के बोर्ड परीक्षा को लेकर बोर्ड द्वारा बताया गया कि उन सभी स्कूलों के स्टूडेंट्स को पास के किसी स्कूलों से टैग कर दिया जाएगा। साथ ही उन सभी स्कूलों के स्टूडेंट्स के प्रैक्टिकल और सैद्धांतिक परीक्षा को दूसरे स्कूलों में आयोजित किया जाएगा और इन बच्चों के एडमिट कार्ड भी उन्हीं स्कूल में भेजे जाएंगे जिन स्कूलों से उन्हें टैग किया गया है। बता दें कि इससे पहले भी एक सौ अठहत्तर माध्यमिक और तीन उच्च माध्यमिक स्कूलों की मान्यता इसी 28 अक्टूबर को रद्द की गई थी, क्योंकि यहाँ भी जांच के समय कई कमियां पाई गई थी। आज के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।